उसे अप्तोड कर साथ बार लगातार बजट प्रस्तुत करने का रिकॉर्ड और एक और रिकॉर्ड है कि लगातार तीसरी बार जंग समर्थन से पुर्धान मंतरी बनने का पुर्धान मंतरी मोधी जी के नेतुरत की सरकार ने ये रिकॉर्ड बनाया और यह record 60 साल से पहले के record की तुलना की जाती है मगर मैं कहना चाऊंगा सभापधी महोदे इस record उस record ने बहुत अंतर है क्योंकि वो record तो किसी राजे रजवाडों की शान और शौकत के साथ रहने वाले किसी ऐसे नेता कथा जिन्होंने महत्मा जी की क्रपा से वाइसराय से सपत लेकर मोती के लाल का बना हुआ सरकार नहीं थी ये अभावों में पैदा हुए राष्टवाद का संकल्प लेकर युवावस्ता से स्वहमसेवक बनकर एक चाय बेचने वाले के लाल के निर्तुरत में बनी हुई सरकार तीसरी बार बनने का या बजट है मोरे बजट आख़़ों का प्रद्विम में होता है अब 2,12,000 रुपए पर कैपिटा इंकम है तो वो खराब है 10% महेंगाई अच्छी थी 5% महेंगाई खराब है ग्रोथ रेट 5% से कम थी वो अच्छी थी और अब ग्रोथ रेट 7.2 और कुछ सीमाव में 8% है तो वो खराब है मगर सभापदी महोदे समझा जा सकता है जिनकी संख्या की समझ ऐसी हो कि 99 बड़ा है और 240 छोटा है 22% वोट अच्छा है 38% वोट कम है तो वो सहजी समझा जा सकता है जिनकी सोच ऐसी हो कि 3rd term में government बनाना पराजय है और 3rd attempt में 3rd digit touch न करपाना इतिहासिक विजए है मुझे लगता है परन्तु एक बात मैं कहना चाहूंगा कि इतना तो कम से कम उनको अक्तियार मिला है कि पहली बार नेता प्रतिपक्ष कपद उनको मिला है इस बात के लिए मैं उनको शुपकामना देना चाहता हूँ और राजी शुकला जी ने अभी एक शेर बोलते हुए कहा था न वो शिहरत आई है वो गई भी हो सकती है तो वो जिस धंके लहजे और जिस धंके तेवर दिखा रहे हैं उनके लिए मैं कहना चाहूंगा खामोर्शी लब है जुकी है पलकें दिलों मे उल्फत नई नई मगर यहां तो उल्टा है गुस्ताफ लब है तनी है बहएं दिलों में नफरत नई नई है मगर उसके आगे के लाइन है तो अब मैं कहना चाहूंगा शीनल का कुछ इंख बताना चाहता हूँ एक दौर था जब भारत में विकास की तर 1.25-2% रहा करती थी और कभी-कभी शुनिके पात पहुंग जाये करती थी आज भारत की विकास दर विश्व की समस्तर फ्वेवस्ताओं में सबसे उपर 7% से उपर जाकर खड़ी हुई है एक दौर था जब वर्ड बैंक और आने की एक बड़ी फेमस फिल्म थी जिसमें एक डायलोग था कि तुम्हारा मुल्क नीसो सब्तर के आसपास की एक दो रोटी खाता है तो एक करजे की खाता इंडियास कंट्रिबूशन तो दो बड़ी जीरो जीरो एंड जीरो मैं याद दिलाना चाहता हूं आज मोदी जी के नित्रट में हालत यह हुई है कि इंडियास कंट्रिबूशन तो दो ग्लोबल जीडिपी 15 परसेंट और एक और पिछले बारत में फॉरेंटी फाइब डिलियन डॉलर का हुआ है जो पूरे वर्ड में सबस्यादा था चाइना से भी ज्यादा और इसने महात्मूर बात क् मिडिलीज के कंट्री से हुआ करता था जहां हम किसी को छोटा और बड़ा नहीं कहते पर जहां का जाता है सामान ने ओसर दर्जे के काम करते थे पर इसबाद 36 परसेंट जो ग्लोबल रिमिटेंस है वो डिवलेप्ट एकनॉमी यानि अमेरिका यौरप और सिंगापुर से जो दर्चाता है कि भारत की मेधाप की सीमा तक जाकर विश्व में पहुचकर प्रभावी होना शुरू हो गई है और मैं याद दिलाना जाहता हूं इनके समय में सेंडर्स इनकूर ने भारत की रेटिंग पॉस्टिव से निगेटिव कर दी इस्टेविल से निगेटिव कर जाता है अब बहुतिव आउटलुक रिफ्लेक्स इनके से निगेटिव एगए और दोहजार अठार में जो वर्ड बैंक ने कहा था वाज कह राए दोहजार अठार में अब तक तो लगबग 100% हो गया है कि 85% population has accessibility to electricity और मैं अपने विरोधियों के लिए बताना चाहता हूं Bloomberg ने अपने economics में कहा है अपने report में कि in the best case scenario India's economy will accelerate by the rate of 9% by the end of this decade and China will slow down to 3.5% so that puts India on the course to overtake China by the beginning of the next decade और उन्होंने कहा कि world's biggest economic growth diver India बन सकता है after 2029 और उन्होंने ये भी कहा in the most pessimistic scenario if India grows by 6.5% by 2037 India will be able to overtake China मगर महोदे मैं ये बताना चाहते है इन पैसे मिस्टिक सोचे तो 2036 से इसमें आगे हो जाएंगे मगर महोदे ये बात कैसे उन लोग को समझ में आईगी जो लोग वित्रमंत्री महोदेया ने चुनाव से पहले बजट से पहले एक रस्म होती है जो हमेशा से एक परंपरा थी हलुआ बनाने की उसके ओपर भी लोग कमेंट कर रहे हैं कहा जा रहा है कि इसमें SC, ST और OBC कहा पे हैं वैसे तो हमारे शायद वित्राज्यमंत्री उन्हें दिखाई नहीं पड़े मगर मैं पूछना चाहता हूँ ये वो लोग पूछ रहे हैं सवापदी महोदे जो 60 साल से खाते रहे हलुआ और जनता को खिलाते रहे बलुआ मैं पूछना चाहता हूँ महोदे OBC की बात करने वालों से कि तिरपन में काका कालेलकर कमेटी बनी 55 में रिपोर्ट आयो 55 से 77 तक 22 साल OBC खाता रहा बलुआ और ये खाते रहे हलुआ 1980 में मंडल कमिशन की रिपोर्ट आई इंद्रा जी और आजीव जी की सक्कारे आई 10 साल तक OBC खाता रहा बलुआ और ये खाते रहे हलुआ जिन्होंने चार-चर पीडियों तक खाया है हलुआ वो आज कर आज हमसे आके पूछ रहे हैं वो तो मोदी जी जब आए तो OBC कमिशन को समवेधानिक दरजा मिला आन्य था मैं हलुआ और बलुआ वालुँ से पूछना चाहता हूँ तो 2014 मिनकी कैबिनेट में केतने OBC मिनिस्टर थे तीन कभी नाम अगर बता दे तो ये दर्शाता है मगर दर्शाने में कोई बहुत बड़ी समस्या भी नहीं है आखो ध्यान हो उनके लिए ये बजट एक चक्र व्यू की तरह हो गया है वो कहते हैं चक्र व्यू और पद्व्यू समान है पद्व मतलब लोटस यानी कमल मगर महोदय में आपको बता देना चाहता हूँ आपके माध्यम से पुरिदेश को बता देना चाहता हूँ उनकी ज्यान के उपर महोदय पद्व व्यू चक्र व्यू अलग है प्राचीन भारत में पद्व व्यू है चक्र व्यू है गरूर व्यू है क्राउंच व्यू है चंद्र व्यू है मकर व्यू है त्रिशूल व्यू है 36 प्रकार के व्यू है मगर क्या करें जिनको व्यू व्यू नजर आता हो उनके लिए हर चीज में उनको भारती जंता पार्टी और कमल के उपर आपती नजर आती तो मैं यह भी करना चाहता हूँ सवापदी महदे हम सब चाहते हैं इस देश में समर्दी आए बजब इसीले लाए जाता है यानि मा लक्ष्मी की करपा रहे और हम सब चाहते हैं देश में प्रभुदता आए मा सरस्वती की करपा रहे और मा सरस्वती भी कमल पर विराजती है और मा लक्ष्मी भी कमल पर ही व तुम हाते खोलो, DBT, Direct Benefit Transfer आया, उसके बाद मुद्रा इसकी माई, उसके बाद Product Link Equity इसकी माई, अरे पहले Product बनेगा, फिर विश्करमा इसकी माई, फिर आप देखिये, आज Employee Link इसकी माई है, जैसे जैसे हमारी संब्रदी बढ़ी, हमने जन्ता को शेथ दिया, पहले 6,000 रु बाद हो गया, LIC बरबाद हो गया, HAL बरबाद हो गया, तो मैं आपके माध्यम से सदन के संग्यान में लाना चाहता हूँ, कि LIC ने पिछले क्वाटर में 17,000 करोड रुपए का Profit दर्ज किया है, जो प्राइवेट और गवर्मेंट मिला कर सबसे ज़ादा है, SBI का All Time High नही होता है, सभापधी महुद है, कि भारत की कंपनिया, पब्लिक सेक्टर की हो या प्राइवेट सेक्टर की हो, उनके बारे में दुश्परचार होता है, मैं आज तक किसी विदेशी कंपनी के बारे में दुश्परचार होते नहीं देखा, मैं उसके बारे में विस्तार से नह अपना नहीं की जा सकती थी कि ब्रिटेन की इक्षा जादा होगी वहां इस बात के लाल साज अधिक है कि भारत का वो हो परन तुम्हें एक और बात कहना चाहता हूं हमारे ग्रोधी कहते हैं कि डॉलर डॉलर के पृट्टी कीमत कम हो गई मुझे लगता पता नहीं कि जमाने में जी रहें वो दिन गए जब डॉलर वल्ड की हाट करेंसी हुआ करता था मैं कोट करना चाहता हूं अब धीरे धीरे वो इस्तर डॉलर का हट रहा है इसी वर्श मेश 7 को IMF की फिर्स टिपिटी मेनेजिंग डिरेक्टर ने कहा है उनका ल चाहूंगा इने बिल्ट बाई न्यू डिजिटल ट्रेडिंग टेक्नोलिजी रिमेन इंटेक्ट तो डिजिटल एकनॉमी जिन देशों की मजबूत है और आज इस्तिती है कि सबसे बड़ा हमारा जो फॉरें एक्षेंड का रिविन्यू आता है पेट्रोल में वह हम मुक्य प्रभाव के साथ आगे उभरता हुआ नजर आ रहा है एक आरोग बजट के दौरान उन लोगों ने लगाने का प्रयास किया प्रोडेक्ट इंप्वाइमेंट इसकीन के उपर कि जैसे कोई हमने उनकी नकल करने का प्रयास किया है महोदय मैं आप से करना चाहूंगा आर्थ प्रभाव के साथ भारत का जो कुल राजस हो है कुल आमदनी 27 लाग करोड से कम है और यह कहते हैं और किस प्रकार का भ्रम और भ्रह भलाने का प्रयास करते हैं और इसी निया मैं कहना चाहता हूं यह कहते दिना किसानों के अग्रिकल्चर लोन पे करके दिखाया था इसलिए यह करने में नहीं किसी भी प्रकार का हला मचाने में अधिक रूची रखते हैं और मैं इस बजट की एक और प्रसंसा करना चाहूंगा कि भारत की पहचान और सांस्कृतिक विशेक हो किस प्रकार से आगे बढ़ाना चाहिए इसके लिए नारंदा बोद गया और उडिसा के लिए जिस प्रकार के धंका अबंटन किया गया है वो बहु बहुत अब बहुत है और इसकी पहचान होनी चाहिए और जादी होना चाहिए उससे कह दिया जाए कि यिदि सर्टिफिकेट जो आपका और उडेडी इस्वीड है वो दिखा दो कहतरा उत्ता है इसलिए मैं कहना चाहता हूं इनके जानते हैं पहचान शुपाने वालों से बढ़ा हो गया CAA, वहाँ भी पहचान चुपाने वालों के साथ है, और आज भी पहचान चुपाने वालों के साथ है, इसलिए इनकी फित्रत किसी भी प्रकार से बदलती नहीं है, मैं एक और फैक्ट बताना चाहता हूं, जि कार्पोरेट टैक्स को 40% से 35% किया गया है, तो बात आज देश के सामने बहुत साथ रुकर सामने आ रहे है, और मैं यवी पहना चाहता हूं, जिनको लगता है, यह सावन का महिना है, जैसा कि इमदान ही कह रहे थे है, तो मैं सावन के महिने पे बहुत जाने से आंगन नहीं मरा करता है, कुछ पानी के बह जाने से साबन नहीं मरा करता है। बढ़ा मोबाइल मैनफेक्चरर बन गया भारत यह बना कोई आसमान से जिन्नात नहीं आ रहे हैं महोदे कोई ना कोई बना रहा इस लिए आकड़ों में देख ले बात बिल्कुछ साफ हो जाती है और जो अभी उन्होंने दूद नहीं की बात पही तो मैं एक बता जाता हूं महोदे 2004 में जाके देख लीजे 18 रुपय का था जो हमारी सरकार आई तो 40 रुपय का तो कित्ता बढ़ा 220 परसेंट महरास्ट में 52 कोट के लिए 76,000 करोर रुपए दिया गया है आज मैं बताना चाहता हूँ 500 बड़ी कंपनिया जो आएंगी तो उत्तर भारत में NCR का छेतर उसे सबसे ज़्यादा लभानवीत होगा तो दिली के आसपास के राज हर्याणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान उनको सबस्याद अला मिलने के संभावना है आइफोन मनाने की फैक्टरी तमिलनाडू और करनाटक में लगाई गई है जिससे इस बात का पता चलता है कि जिसे आदरणी लालू प्रसाद यादो जी का एक बड़ा फेमस डायलोग था जो उन्हीं की शैली में था कि बहुत पॉलिटिक्स है मुझे लगता महदे बहुत पॉलिटिक्स है इसे दिल्ली सही बोला कि पटना सही बोला पटना सही बोला कि डिल्ली सही बोला ये समझ से परे ये दर्शाता है कि खुल मिलाकर इनके मन में मोधी भी रोज की politics में इतने confused हो गए हैं कि इनके जो fuse उलने शुरू हो गए हैं अब मैं यह भी बताना चाहता हूँ मेरा समय समाथ की ओर है तो मैं तेजी के साथ सिर्फ यह बताना चाहता हूँ इनके मन का भाव क्या है इनके करनाटक के मंतरी डीके सुरेश की इस प्रकार का बयान देते है कि टैक्स कलेक्शन साउथ में जादा है और नौर्थ में कम है उनसे इंटर्व्य पूछा जाता है क्या आप अलग होना चाहते हैं तो यह भी बोल देते हैं हाँ हम इस बारे में भी सोच सकते हैं तो सिर्फ संखेप में आज तक कि इतिहास में सबसे अधिक महंगाई वाले जो वर्ष हैं जोजार आप ड़ोजार आठ़ाः रोजार और दोजार पाँच यानि कि जिन्होंने सदय महेंगाई में जोके रखा उसके बाद भी महोदे मैं तुमें कहना चाओंगे उसके बाद इनकी तल्की देखिए इनकी बद्जुबानी देखिए तो इन्होंने हिसाब किताब की बात कही थी तो मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा अंत में इनके लिए कि लहजे में बच जुबानी और चेहरे पे नकाब लिए